असलाम अलेकुम तो आडिया स्टुडेंट्स मैं आपका ट्यूटर रजाल अतीफ ठीरी फॉप्टिमाइजेशन लेक्चर नमर टॉन्टी नाइन डिलीवर करने जा रहा हूँ आज जो हमारा टोपिक होगा एकुने के अडिया को आजमने के स्वळकboys ने स्ट ही यह था कुछ में फ dessus व शे कि तरह तो कुस्टेन है solve by using bisection method function आपको दिया गया f of x equal x square plus 2x minus 200 तो no lean equation जो होती है उसका result जो है f of x equal to 0 था है इसलिए इस function को equal to 0 किया हुआ है and epsilon equal 0.2 अगर epsilon आपको ना दिया गया हो तो आपने फिर भी 0.2 असानी के लिए लेना है ताकि आपको उतनी iteration perform करना बढ़े ठीक है और question को solve करना है तो next देखें इसका solution given that आपको function दिया गया है f of x equal x square plus 2x minus 200 epsilon है 0.2 ये आपको tolerant इससे less show करवाना होगा यानि 0.2 से यानि epsilon से less जो इसके modulus होगा यानि function f of z का जो mod modulus value वो less in अगर epsilon आएगा तो आपने उस process को terminate करना होगा तो चलते हैं इसको solution को verify करवाने के लिए now we choose two points as very closer to each other and then we select its region जब आपने इसके region को select करना होगा तो आपने two points चूज कुछ से करने होते हैं और वो consecutive two points होने चाहिए और उनका जो gap है वो इतना closer हो के आपको roots उनके between find out हो जाए easily और उतनी iterations आपको perform करना पड़ी जो के epsilon restrict किया गया है आपको रोका है के इसके guarding आपने move करना है और इसको follow करते हुए हम epsilon को understand करेंगे तो उसको understand करते हुए आपने जो two points चूज करने हैं यानि x1 and x2 वो कुछ ही sense में होगा के x1 अगर आप 13 रखते हैं for example तो आपने फिर उसको function में write करना है f of x1 देखिए यह आपके पास function f of x तो अगर आप यहां पर x1 रखते हैं यहां पर x1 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 तो उसमें आप x1 की value को put करोगे तो calculator से आप function write करके उसका direct answer write कर सकते है similarly आपने वह function calculator में write किया होगा आप वहां पर x2 की value 14 रखेंगे तो आपको उसका answer 24 मिलेगा अब यह जो है इनका product जो है वह इस तरह है कि negative positive आ रहा है लेकिन यह very very much closer नहीं है आप ऐसे करें कि x2 13.5 लेने तो यह अगेन आपको 9.25 दे रहा है यानिकि यह minus 5 और 9.25 यह दूसरे के ज्यारा closer है इस 24 की निसबत तो आपने क्या करना है कि इन दोनों का product join करना है वो lesson कहलें कि 0 होना चाहिए तो देखें f of x1 का dot product लिया f of x2 के साथ तो minus 5 multiply 9.25 को आपको negative 1 से generate करें यह negative term है और यह positive term है तो इसके guarding वो आपका जो region है select करना होता है वो इस बात पर understood सी बात होनी चाहिए कि अगर आपने x1 का जो point put किया है वो एगर negative 1 से generate कर रहा है और x2 का point आपको positive 1 से generate कर रहा है और very very much closer to each other तो फिर आपने उसका जो region बनाना होगा उसके between कोई आपका root exist होगा ठीक है वो root इनके between point के exist आपने show up करना होगा कि terminate किस point पर जाके होता है तो यह आपका point है यह जो region बनेगा region is 13,13.5 ठीक है यह यह boundary region बनेगा और इनके between ही वो आपको point मिलेगा जिस पर वो terminate process attain हो जाएगा सही है तो चलते है इसकी iteration की तरफ तो iteration number 1 आपने इसमें choose करना होता है point को यनिकि x1 negative है और x2 आपका positive है देखें जरा यह आपका x1 13 negative answer दे रहा है और x2 पे देखें यह answer 13.5 पे answer positive है यह दो points आपने choose कर लिए अब इन दो points पे आपने by section method का formula अप्लाई करना है by section method का formula है z equal x1 plus x2 by 2 अब इन दोनों को add किया और divide 2 किया तो answer आपको मिल गया 13.25 और उसके बाद आपने जो z की value calculate कर ली है इसको आपने function में write करना है यनिकि f of z यनिकि जहां x था न f of x equal x square plus 2x minus 200 वहाँ पे x को replace z के साथ कर दिया आप z की value जो है 13.25 उसको आपने put करना है यनिकि add z equal 13.25 देना आपको functional value 13.25 पे 13.25 पे 2.063 मिल जाएगी अब यह जो value आपको मिली है functional value वो positive मिली है ठीक है और इस पे आप ज़रा चेक करेंगे modulus value f of 13.25 यह आप यह भी कह सकते है f of z यह जी की value है तो इसका mod है modulus value is never less than epsilon ठीक है तो epsilon की value थी 0.2 यह तो 2.063 है इसका मतलब है यह अभी termination process को reach नहीं कर सकता तो हमने क्या करना है go to step number 2 यह जब move करेंगे उसके लिए अगे आपको 2 points चूज करने होंगे तो उसके लिए क्या है कि यह आपका positive यह निके functional value है तो इसका point जो होगा 13.25 यह जो z की value है यह आपकी replace हो जाएगी positive point के साथ यह निके वहाँ पे x2 की value थी 13.50 तो इस तरह है की थी देखें तरह 13.50 ठीक है यह है तो यह point यह वाला negative point था यह वाला यह आपका positive point था तो जो आपके पास functional value आई है वह positive है तो इसको positive के साथ आप replace कर देंगे और जो first वाला point होगा वह as it is ही आ रहेगा यह ज़रा देखिएगा x2 की value देखें replace हो गी है यह जनिके इसका जो point है 13.25 यहाँ पर यह replace हो गया और जो first point x1 था वह as it is ही आ रहे है ठीक है यह no change है तो इसके बाद जब हम जो point select कर लिए तो उसके बाद आपने formula bisection method का apply करना है x1 plus x2 over 2 और इसके calculate किया तो आपको मिल गया इसका answer 13.125 उसके बाद functional value में इसको put करेंगे तो आपको answer मिल जाएगा minus 1.484 अब यह negative answer generate कर रहा है functional value पे और जब इसकी modulus value आप attain करोगे और again यह आपको never less than epsilon मिलेगा तो उसके बाद आपने फिर क्या करना है go to step number 2 यह process को ऐसे until आपने move करवाते रहना जब तक आपको epsilon से less functional value का modulus ना मिल जाए तो उसको आपने perform करते रहना है अगें आपने इसमें two points को choose करना है तो देखें तरह यह आपके आपास functional value जो है यह negative answer generate कर रहा है इसका मतलब आपने जो इसका point 13.125 इसको negative वाले से replace कर देना है यह यह एक्सवान यहां पे 13 था बेले आपने x1 plus x2 over 2 और calculate करके आपको answer मिल गया 13.18 1888 और functional value जब आपने calculate की तो आपको इसका answer मिला 0.29 अब यह positive answer generate कर रहा है और functional f of z जो functional value है जो modulus है वो is never less than epsilon epsilon था 0.2 बट यह तो 0.3 आ रहा है ठीक है approximate यह 0.29 its mean 0.3 लेकिन यह 0.2 अगर हो तो फिर आपने उससे less value show up करवा नहीं है तो अभी आपने iteration next अभी और perform करवा होगे तो go to step number 2 अभी आपके पास जो function value यह positive है आपने जब points चूज करना है उसके according इसकी बात चीज़ हो जाएगी तो iteration number 4 set x1 and x2 तो इसमें function value आई है positive तो यह positive point के साथ replace हो जाएगा यानिके 13 point यहां पर था 13 point यह आपके पास जो value यह पोस्टर 13.188 यह आपके पास यहां पर indicate हो जाएगा जो इसकी previous value थे वो यहां से remove हो जाएगी और जो first point x1 है वो as it is यह आजएगा x1 उसके बाद जो यह दो points है इनको अगेन आप by section के according solve करेंगे और function value find करेंगे तो यह आपको negative answer दे रहा है और उसके बाद function value f of z calculate की modular skill है और यह again is never less than epsilon आ रहा है तो उसके बाद आपने फिर क्या करना है go to step number two step number five iteration number five में जब आप फिर चूज करेंगे x1 and x2 इसमें आपके पास function value f of z जो है वो negative answer generate कर रहा है इसका मतलब है कि आपने जो point 13.157 है यह negative वाले के साथ replace कर देंगे x1 के साथ replace कर देंगे x1 equal 13.157 और x2 जो होगा as it is 13.188 उसके बाद आपने again bisection method का formula write किया और इसको calculate किया तो यह इसका point मिल गया और point के बाद आपने इसके ओपर function find किया function का answer है minus 0.126 और फिर उसके बाद आपने function value of z जो है उसका modulus लिया तो यह आपको f of z का modulus है वो आता है minus 0.126 का mod और जो modulus value थी वो negative को close कर देगी और यह आदेगा 0.126 its mean कि वो epsilon से less value आपको मिल गई यानि 0.126 वो 0.2 से less है तो आपने process को terminate कर देना है as we reach the termination process as recommended by section method ठीक है तो आगे कुछ exercise के question है यह आपने सभी ने understand करने और इसको अपने notes में add करेना question है solve by using by section method in optimization problem यह question है first part x cube minus 4x square plus x minus 10 equal to 0 2x minus second question है 2x minus cos x minus 3 equal to 0 और third है e की power x minus ln x natural log of x minus 20 equal to 0 और fourth question है cos into e raise to power x minus 2 bracket close minus e raise to power x plus 2 equal to 0 and fifth question है 2x minus log of x minus 7 equal to 0 अब यह आपके पास totally जो यह questions दिया गए है यह f of x है ठीक है non-linear qn के लिए equal to 0 होता है इसलिए यह mentionalize equal to 0 करवाया गया और आपके पास f of x हो होगा यह जो आपको left hand side indicate हो रही है सभी f of x है ठीक है तो RDA students अच्छे दिरके से इसे आपने अगर किसी किसी की confusion बनती है कोई steps का issue होता है आपको understand नहीं हुआ तो आप question कर सकते हैं क्या रखेगा RDA students दौाओं में या रखना अला आफेज़ें स्टे बेस्ट झाल के बेस्ट सभी तो आपको प्रम झाल झाल